प्रिय विद्यार्थियों, आज हम पढ़ेंगे बोर्ड की दृष्टि से महत्वपूर्ण प्रश्न कक्षा 12, विषय हिंदी अनिवार्य, पाठ्यपुस्तक आरोह और पाठ यानी अपना शीर्षक रहेगा रुबाइयाँ और गजल firaq गोरखपुरी। तो firaq गोरखपुरी जो पद्य भाग का अंतिम पाठ है उसके महत्वपूर्ण प्रश्न, और इन प्रश्नों में यदि हम बात करें तो ये अर्धवार्षिक परीक्षा के लिए भी महत्वपूर्ण है। जैसे इसमें firaq गोरखपुरी का मूल नाम क्या था, यह पहला प्रश्न है। दूसरा प्रश्न है फिराक की रुबाई में काव्य रस व्यक्त हुआ है, यानी फिराक की जो रुबाई है उसमें कौन सा काव्य रस व्यक्त हुआ है। प्रश्न नंबर तीन है भावार्थ लिखें, इस रुबाई का आपको भावार्थ लिखना है गजल का। जो मुझको बदनाम करे हैं काश वे इतना सोच सकें, मेरा पर्दा खोले है या अपना पर्दा खोले। यूं तो गजल कई है इस पार्ट में, लेकिन यह महत्वपूर्ण गजल है। इसके बाद बात करें प्रश्न नंबर चार की, तो प्रश्न नंबर चार इस प्रकार है कि फिराक की रुबाई में चांद का टुकड़ा किसे और क्यों कहा गया है। प्रश्न नंबर चार, फिराक की रुबाई में चांद का टुकड़ा किसे और क्यों कहा गया है। प्रश्न नंबर पाँच, कवि ने रस की पुतली किसे और क्यों कहा है, यह भी फिराक की रुबाई में है। प्रश्न नंबर छह है, कवि ने प्रेम व सौंदर्य की दुनिया की क्या विशेषता बताई है। कवि ने प्रेम व सौंदर्य की दुनिया की क्या विशेषता बताई है। प्रश्न नंबर सात, फिराक ने अपनी गजलों की तुलना किसके साथ की है, किसकी गजलों के साथ की है। तो ये भी एक छोटा प्रश्न अच्छा बन रहा है, और क्यों की है तो प्रश्न लघुत्तरात्मक भी बन जाए। प्रश्न नंबर आठ, तुम भी आंखें रखो हो, तुम भी आंखें रखो हो से कवि का क्या तात्पर्य, कवि क्या कहना चाहता है, या तुम कौन है और कवि के आंखें रखने का मतलब क्या है। प्रश्न नंबर नौ, कवि वियोग के दर्द में चुपके चुपके क्यों रोता है। ऐसा क्या है कि कवि को वियोग का दर्द तो है लेकिन वह लोगों से चुपके चुपके क्यों रोता है। फिर प्रश्न नंबर दस और अंतिम प्रश्न है वो इस प्रकार है, बालक तो है ही चांद पे ललचाया है। यहाँ कवि ने किस बाल सुलभ चेष्टा की ओर संकेत किया है। बालक तो है ही, बालक तो है ही, कवि ने ऐसा क्यों कहा कि बालकों में ऐसा कौन सा गुण होता है या ऐसी कौन सी बाल सुलभ चेष्टा होती है जिसकी ओर कवि ने संकेत किया है।
तो प्रिय विद्यार्थियों, विशेष तौर पर ये विद्यार्थियों के लिए बोर्ड परीक्षा का उनका परिणाम प्रभावी रहे, इसलिए मैं महत्वपूर्ण प्रश्नों की यह सीरीज लेकर आपके बीच उपस्थित होता हूं। तो आपसे मैं एक निवेदन चाहूँगा, कोई जो शिक्षक साथी और विद्यार्थी चैनल के नियमित सदस्य नहीं है, वो S L B Hindi tricky YouTube channel है, इसको ज़रूर सब्सक्राइब करें। इसी आशा के साथ धन्यवाद। जय हिंद।